अन्म्यूट कीज़े शायद अपने अन्म्यूट ने क्या है देखे कॉंग्रेस पार्टी लगातार भारती जनता पार्टी के खिलाफ लड़ती हुई नजर आ रही है जो उत्तर प्रदेश में आरजक्ता का महौल है बिरुजगारी का महौल है महगाई का महौल है उसके की बात जो आपने की है कॉंग्रेस पार्टी ने पहले दिन से कहा था जो दल भारती जनता पार्टी के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं उनके साथ कहीं न कहीं हमारी बाचित होगी और निश्चित तोर पे हम कह सकते हैं कि आने वाले समय में जो रूप रेखा है वो आपको बताई जाएगी लेकिन जो इंटर्नल मामला होता है वो सारवजनिक नहीं किया जाता है हमारी किस से बात हो रही है किस से नहीं हो रही है वो हमारा सिर्स नेतर दुताई करेगा कि आने वाले समय में किया किया जाएगा लेकिन उत्तर प्रदेश में जिस तरह से आपने देखा है कि भाती जंता पार्टी के सासन काल में जिस तरह से लोगों पिर प्रहार हुआ है लोग त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहे हैं महेंगाई से विर्ददारी से युवक जो है जोज रहे हैं लेकिन सरकार उनके साथ कोई सारोकार नहीं करके सिर्फ और सिर्फ सरकार गिराने में लगी है कहीं जोड़ तोड़ की रानीती कर रही है तो यह जो कब तक यह करेंगे कही ना एक दिन जो काड़ की हांडी जो भरी है तो कहीं ना कहीं फूटेगी और कॉंग्रेस पार्टी तो लगाता है जिस तरह से पेज़ उनको जो विपच्छी दलों की जो बैठक हुई है उसमें इस पर तोर पे राउज गांदी जी ने कहा है कि आने वाले समय में जो भी रू असपाक किसी से नहीं करें कटबंदन ये भी को कह रहे है बीजेपी अभी नहीं बुला रही है एरो राजबर ने ये कहा है गाजिपर लोग सबाद चुनाओ की कोई तैयारी भी नहीं है हालकि एक आजारा था एक सीट राजबर की पार्टी को दी जा सकती है साथ किसी को भी एक सीट दी जा सकती है बीजेपी के तरफ से तो ये फॉर्मूला आखिर कैसे हवा में तैर रहा है देखिए आप लोगर बार्तिय अंदर पार्टी के राज़नीद को कवर करते होंगे तो पिछले साथार सालों में तो जो चीजें खबर उड़ती है और वार में आती है या नियूश्ट पर आती हूँ चीजें कभी नहीं होती है तो इस पिसे पर कोई कमेंट करने का कोई आधार नहीं अभी बनता है फिलाल जब चीजें हो जाएंगे अगर कुछ होता है इस तरह की बाते है होता है यह सपत ग्राइब हो जाता है कोई सामिल होता है उसके बाद इस पिसले पर हम इसक्रस्ण करेंगे तो मुझे रगता है प्रिशान जी तो लेकिन आप कहरें जो खबरें मीडिया में आती है उख फ़बर पुष्ट नहीं होती है तो क्या यह माना जाए राजबर लगबर षाजे यह सभी के लिए खोले हुए है हमने कभी किसी को किसी दल को जबारण से लेकर कि आखकर किसी दल को अपने अपने गर्वन्दन से नहीं निकाला है जो भी डल गहन है अप qualité एख फ़बिस कर चुना और रहे है बहुत सारे धल हमारे साहरे है वहा 앞에 अकाली दल आ रहा हो एंसे भी नडिये में सामिल हुआ है और भी दलों से हमारी बात चीज चल लए इसी संदर में अगर कल को उसी तरह गडबन बनता है उसकता है जैन चोधरी जी के साथ भी बन जाए तो यह भी कयास है हो सकता है कि अभी आठ महीने लगबर साथ महीने लोग जी चुना साथ को हम देखते हैं कि उत्तरबदेश स्पेसिक में बात करना हूँ कि विपक्ष के खिलाव ही बोलते रहते हैं सत्ता के खिलाव बोले ना बोले लेकिन विपक्ष के खिलाव बोलते रहते हैं यहां तक कह रहें कि भाई जो माराश में हुआ उस पर वो कह रहें कि यहां पर समाजवादी पार्टी में तूट सकते हैं और सत्ता के साथ कुछ लोग विदायक आ सकते हैं तो ऐसी बयानबाजी के बात तो ऐसा लगता है कि आपका जुकाव कंश को विववपक्ष की तरफ तो नहीं है देखे कंश कि विवपक्ष की खिलाब वोलते रहते कियोंकि चार्शार बार उत्तरप्रदेश के अधर चाहे समाजवादी पार्टी हो सरकार बानारे चांग्रेस ने भी सरकार बनाई हम उन सरकार के टाइम में जब आपने चारचर बार सरकार बनाई तब आप जादिकर जनगर्णा की बात नहीं कर रहे थे तब आप नय समित की रिपोर्ट लागू कराने की बात नहीं कर रहे थे तब आप उन मुद्दों को लेकर बात नहीं कर रहे थे और आज आप बात कर रहे है कि सरकार हमारी बर्माने का काम किया जाए और हम इन मुद्दों को लागू करने का काम करेंगे तो विपच्च आज हमारे राष्टेदि जी ने कहा ना उत्तर प्रदेश एक बड़ा राज है आज यहां 80 सीटे है उत्तर प्रदेश में आज आप उन 80 सीटों के जो वोट दि लाड़े का काम करेंगे अगर यहां पर उत्तर प्रदेश में वोट लेना है तो सोहल भारती समाज पार्टी के पास वोट है बहुचर समाज पार्टी के पास वोट आप इन नेताओं से बात नहीं करना चाहते हैं आप इतना यह बताएए आप नेटत कर रहें उत्तर उत्यासी उतरता है उसके लिए वोट मांगा भी जाता है तो सोहल भारती समाज पार्टी समिच्छा है बैड़को का दौर जाली हो चुका है उन बैड़को को करकर हम अपने संगठन को मजबूती करने का काम करें गड़बंदन को लेकर जो चर्चाय चल रही इन चर्चाव का कोई माइने नहीं है सोहल भारती समाज पार्टी के पास विचारधा रहा है सोहल भारती समाज पार्टी के पास जंडा है सोहल भारती समाज पार्टी ये खुद ससक्त मजबूत दल उभरकर उत्तरप्रदेश की धरती पार आ रहा ही 75 जत्मतों में आजी हमारे 75 जत्मतों और हमारा जो संगठन जो प्रिक्रिया है वो चल रही है कल हम लोगों ने जो विधान सभा हमारे प्रत्यासी थे 2022 की उनको बुलाया था उनके साथ में वार्था की हमारे प्रदेश अद्देश ने अगर आपको इतना ही लग रहा है भारती जनता पार्टी खिलाब लड़ाई लड़िये आप भी आईए भी पच्छी दलों की बैटग में लेकिन वो यह नहीं कर सकते हैं उनको सिर्फ और सिर्फ सौर्फ और महातुकांचाओं की राजनीती करनी है नहीं वो आएंगे नहीं आप लोग बुला नहीं रहें दरसल नहीं सचिन जी सचिन जी दरसल राजबर साब को आप लोग बुला नहीं रहें इसलिए वह लोग आ रहीं राजबर साब कहा रहें कि भाई आमें बुलाओ तो सही वपक्षे साथ हम तैयारी से लड़ेंगे अच्छा ये बताईए भारती जन्ता पार्टी के साथ चुनाओं मिलकर लड़ते हैं उसके बाद उनका साथ जड़र गरबंदन चोड़ते हैं उसके पहले बस्पा में थे उसके बाद समाजवादी पार्टी के साथ जड़र बंदन करते हैं उनको छोड़ते हैं तो ये जो स्वार्थ की रानिती और महात्रों का ज्ञाओ की रानिती करने वाले नेताओं को पार्टी क्यों गुलाए सबसे पहला सवाल अगर उनको लड़ाई लड़नी है तो लड़ेना भारती जंता पार्टी की हिलाफ सुनिल जी सुनिल जी जल्ली से जवाब जल्ली चोड़ा जवाब सुनिल जी कुछ कहना चाहरे होंगे सुनिल जी सोहल भारती समाज पार्टी ने ही गड़बंदन करने का काम नहीं किया कांग्रेस ने भी गड़बंदन करने का काम किया चाहे कांग्रेस ने समाजवादी पार्टी से गडबंदन किया हूँ चाहे बहुजर समाजवादी से गडबंदन किया हूँ मगर ये बताईए सोहल भारती समाजवादी पार्टी ने गडबंदन किया था 2017 में सरकार में सवाल कर रहे थे सरकार ने मारी बात को नहीं माना हम छोड़कर चले आए तो इसमें कौन सी नहीं बात हो गई आप बताईए ना आप ये बताईए जो अभी भाई है बहुत भूँ धन्यवाद तमाम एमानों का तो भी गठबंदन की तस्वीर साफ नहीं हो पा रही लेकिन गठबंदन तो करना होगा उपी राजबर को इधर या उदर सत्तापक्षी तरफ या पर विपक्षी साथ गठबंदन तो करना पड़ेगा लेकिन फिलाल सिटी स्पष्ट नहीं है हालकि एक फर्मूले का जिक्र जरूर किया जा रहा है कि एक फर्मूला तेख किया गया है बीजेपी के तरफ से क्या उस फर्मूले के साथ उपी राजबर बीजेपी के साथ कटपनन करेंगे या फिर विपक्ष के साथ जाएगे इसके लिए थोड़ा सवार इंतजार करना पड़ेगा